आज मैं सेवई की एक ऐसी चटपटी और टेस्टी रेसिपी बनाऊँगी कि एक बार आपने बना लिया ना तो महीनों भर भी आपको बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और खाने में भी वो भी बहुत टेस्टी बनेगी। सबसे पहले तो मैं फ्रेंड्स आपको ये बता दूँ कि हमारी तबीयत भी थोड़ी ठीक नहीं है और आवाज़ भी थोड़ा ख़राब होगा, इसके लिए मैं आपसे क्षमा चाहती हूँ। चलिए रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम दो कप बेम्बिनो की सेवियाँ ले लेंगे और इधर हम पानी बॉयल होने के लिए रख देंगे। एक से डेढ़ लीटर के करीब पानी बॉयल होने के लिए रखना, ज़्यादा ही रखना है। जब ये अच्छे से उबल जाएगा धीरे धीरे करके हम इसमें बेम्बिनो की सेवियाँ डालेंगे। मीडियम टू हाई फ्लेम पे ही रखना है गैस को। धीरे धीरे डाल देंगे और इसको हम अच्छे से चला लेंगे। और ये जब 80 परसेंट तक पक जाएगा तो इसको हम किसी छन्नी की सहायता से छान के एक साइड में रख लेंगे और पंखे में इसको सुखा देना, ये आपको ध्यान रखना। और चार चम्मच के करीब कॉर्नफ्लोर डाल देंगे और दो चम्मच के करीब चावल का आटा डालेंगे और दो चम्मच तेल भी डाल देंगे। रिफाइंड या तो आप चाहे तो सरसों भी डाल सकती है, हम रिफाइंड डाल रहे हैं। थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे और फिर जब अच्छे से इसको मिलाएँगे, पहले जब अच्छे से मिला लेंगे तो लास्ट में हमें हल्दी डालनी है आधा चम्मच के करीब। और जब हल्दी डालेंगे फिर से हम एक चम्मच के करीब तेल डालेंगे और अच्छे से मिला लेंगे। फिर तेल इधर कढ़ाई में गरम किए हम, उसमें फिर डालते जाएँगे ऐसे ही चारों साइड से फैला के डालना है और इसमें भी हमको मीडियम टू हाई फ्लेम पे ही पकाना है। देखिए ये हमारा कितने अच्छे से तैयार हो रहा है। किसी पेपर पे रख के, क्योंकि ये तेल ज़्यादा थोड़ा लगता है इसमें। मीडियम टू लो फ्लेम पे हम एक कप के करीब मूंगफली भी तल लेंगे। मूंगफली को भी हमें जलाना ज़्यादा नहीं है। बस ये अब हमारा फ्राई हो गया है, इसको भी हम निकाल के इसी में डाल लेंगे। इसके बाद हम गैस को कम ही रखेंगे। चाहे तो आप इसमें थोड़ा नारियल भी डाल सकती हैं, यदि आप इसको इस नहीं है तो आप स्किप भी कर सकती हैं इसको। नारियल भी हो गया, दो चार हम काजू भी डाल देते हैं, थोड़ी सी काजू को भी तल के निकाल लेंगे और कढ़ी पत्ता भी डालना है थोड़ा सा। फ्रेंड्स, यदि आपको हमारी रेसिपी ज़रा सी भी अच्छी लगती हो तो प्लीज़ इस वीडियो को ढेर सारा लाइक दीजिएगा और चैनल सब्सक्राइब करने की कंजूसी बिल्कुल मत कीजिएगा। यदि आप नए हैं हमारे चैनल पे तो भी सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। देखिए हमारा ये अच्छे से फ्राई हो गया है। इसमें हम थोड़ा सा काला नमक डाल देंगे, थोड़ा लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे, आमचूर पाउडर डाल देंगे और थोड़ा सा इसमें गरम मसाला का पाउडर डाल देंगे। यदि आपके पास नहीं है तो आप मैगी मसाला भी डाल सकती हैं इसमें। और लास्ट में हम पिज़्ज़ा सीजनिंग भी डाल देंगे थोड़ा सा और इसको अच्छे से मिला लेंगे। देखिए हमारा ये कितना क्रिस्पी और क्रंची बनके तैयार हो गया है। फिर मिलते हैं एक नई टेस्टी और बहुत ही आसान सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।